हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है आपके अपने YouTube channel TOPLINE TRADING ACADEMY में। तो आज हम लोग बात करेंगे COMMODITY MARKET के बारे में, जिसको हम COMMODITY EXCHANGE भी बोल देते हैं। COMMODITY MARKET क्या है, इंडिया में कौन-कौन सी COMMODITY मार्केट्स हैं और जो हमारी सबसे मेन मार्केट है MCX multi commodity exchange, आज हम लोग उसके बारे में थोड़ा डिटेल में चर्चा करेंगे। तो चलो वीडियो को शुरू करते हैं। COMMODITY market is an market where various commodities, agriculture and non-agriculture raw products are traded. वह मार्केट जहाँ पे एग्रीकल्चर्स एंड नॉन एग्रीकल्चर्स और रॉ प्रोडक्ट्स का क्या होता है, आदान प्रदान होता है, जहाँ पे रॉ प्रोडक्ट्स की ट्रेडिंग होती है, उसको हम COMMODITY MARKET बोल देते हैं। एग्रीकल्चर्स कौन कौन से एग्रीकल्चर्स COMMODITY, जैसे कि हमारी कॉटन, कपास, mentha oil, rubber, black pepper, यहाँ पे एग्रीकल्चर्स के रिलेटेड जो भी प्रोडक्ट्स होते हैं जिनका बाइंग एंड सेलिंग की जाती है वो सा-, वो COMMODITY MARKET में होती है। या रॉ प्रोडक्ट जैसे कि जिसको हम कच्चा माल भी बोल देते हैं, gold, silver, aluminium, lead, crude oil, NATURALGASS, ये जो सारी प्रोडक्ट्स हैं, रॉ प्रोडक्ट्स हैं, वो हम COMMODITY MARKET में ही ट्रेड करते हैं। COMMODITY MARKET is a physical और virtual market place for buying and selling and trading raw और primary products. COMMODITY MARKET is a physical और virtual market place for buying and selling, मतलब कि अगर आप कोई भी प्रोडक्ट, अगर आप GOLD खरीदते हैं और आप उसकी फिजिकल डिलीवरी भी मंगवाना चाहते हैं, मगर आप GOLD खरीदा तो उसको आप फिजिकली अपने घर मंगवाना चाहते हैं तो आप उसको भी अपने घर पे मंगवा सकते हैं। या फिर वर्चुअल ट्रेडिंग, आप उसको वहाँ पे ही बाय कैश सेटलमेंट करके उसको वर्चुअल ट्रेडिंग कर सकते हैं। यहाँ पे क्या होता है, फिजिकल और वर्चुअल दोनों प्रकार की बाइंग और सेलिंग होती है। टाइप ऑफ COMMODITY, मतलब कमोडिटीज़ की कितनी टाइप होती हैं उसके बारे में हम देख लेते हैं। इन कमोडिटीज़ की टू टाइप्स होती हैं। जो नंबर वन है हमारी हार्ड कमोडिटीज़ है, second, second one is soft commodities. Hard commodities में कौन कौन सी आ जाती हैं, नेचुरल रिसोर्सेज, वो सारे जो हमें नेचर से मिलते हैं, जैसे GOLD, SILVER, एल्यूमिनियम, लेड, ठीक है, zinc, crude oil, NATURALGASS, ये जो सारी हमारी है नेचुरल सोर्स है जो हमें कुदरत ने प्रदान की हुई हैं। और सॉफ्ट कमोडिटीज़ में कौन कौन सी आ जाती हैं, एग्रीकल्चर गुड्स, जो एग्रीकल्चर के रिलेटेड जो भी गुड्स होते हैं वो सारी हमारी आ जाती हैं सॉफ्ट कमोडिटीज़ में। COMMODITY EXCHANGE in India, India में कौन कौन सी COMMODITY EXCHANGE है उसके बारे में हम देख लेते हैं। जो नंबर वन है हमारी मल्टी COMMODITY EXCHANGE, एम सी, जिसको हम MCX भी बोल देते हैं। Second one Indian commodity exchange I C E X, जिसको हम I C E X short form में बोल देते हैं, Indian commodity exchange. Third one national commodity and derivative exchange N C DEX. Fourth one national multi commodity exchange N M C E. ये जो हमारी मेन चार है, ये चार मेन COMMODITY EXCHANGE है जहाँ पे COMMODITY, कमोडिटीज़ की बाइंग एंड सेलिंग होती है। इसके फर्दर और भी हैं काफ़ी EXCHANGE, पर जो हमारी मेन है वो ये चार EXCHANGE है, पब्लिक ज़्यादा बाइंग एंड सेलिंग करते हैं।
ठीक है जी। तो हम आज हम लोग बात करेंगे, डिटेल में बात करेंगे मल्टी COMMODITY EXCHANGE के बारे में, M C, MCX के बारे में हम डिटेल में बात करेंगे। तो चलो आगे चलते हैं। Multi commodity exchange established in India in 10 November 2003। जो इंडिया में जी इसकी एस्टेब्लिश कब हुई थी? 10 नवंबर 2003 में। 2003 में, अ, मल्टी COMMODITY EXCHANGE में कमोडिटीज़ मार्केट में कमोडिटीज़ की बाइंग एंड सेलिंग को करना स्टार्ट किया था 2003 में। लार्ज EXCHANGE इन इंडिया, जो इंडिया की है सबसे लार्जेस्ट EXCHANGE है कमोडिटीज़ मार्केट की। It operate in over 40 countries, जो ऑपरेट्स करती है ओवर मोर देन 40 कंट्रीज। ठीक है, जो 40 कंट्रियाँ में ये COMMODITY MARKET है जो ट्रेड करती है। यहाँ पे world largest EXCHANGE in silver and gold, जो वर्ल्ड की सबसे लार्जेस्ट EXCHANGE है SILVER एंड GOLD की, जो SILVER एंड GOLD का जो सबसे ज़्यादा ट्रेड होता है वो कहाँ पे होता है? MCX में होता है, मल्टी COMMODITY EXCHANGE में। जो MCX का हेडक्वार्टर है वो है मुंबई में, हेडक्वार्टर्स इन मुंबई। ठीक है, मल्टी COMMODITY EXCHANGE। उसके बाद नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं indices of the MCX की। MCX का इंडाइसेस कौन कौन से हैं? फॉर इंडाइसेस मतलब जैसे हमारी नेशनल स्टॉक EXCHANGE है उसका इंडाइसेस क्या है? NIFTY 50। अ, हमारी जो बी एस ई है बॉम्बे स्टॉक EXCHANGE है जो उसका इंडाइसेस क्या है? सेंसेक्स। अगर हमने अपनी इंडिया की इकोनॉमी को देखना है तो हम क्या करते हैं, अपनी, अ, या तो एन एस ई का इंडेक्स जो NIFTY 50 है उसको देख लेते हैं, या बॉम्बे स्टॉक EXCHANGE का सेंसेक्स है जो हम उसको देख के अपनी इंडिया की इकोनॉमी का अनुमान लगाते हैं कि इंडिया की इकोनॉमी किस तरह से चल रही है। उसी तरह अगर हमने कमोडिटीज़ का पता लगवाना है कि कमोडिटीज़ कैस-, कैसे चल रही हैं, क्या रेट चल रहा है उनका, और उनके ने क्या एवरेज रिटर्न दिए हैं कुछ स्पेसिफिक टाइम फ्रेम में, मतलब आप 1 ईयर में, 1 मंथ में या 1 वीक में, तो हम उसके मल्टी मल्टी COMMODITY EXCHANGE के जो इंडाइसेस हैं हम उसको देख के ये अनुमान लगा सकते हैं कि ये कमोडिटीज़ में कितना रिटर्न दिया है। तो इसके कौन कौन से इंडाइसेस हम देख लेते हैं। MCX ICOMDEX, ये जो हमारा मेन है वो है MCX ICOMDEX indices, जो मेन इंडाइसेस है वो ये है। और उसके बाद ये भी हमारे MCX ICOMDEX bullion, MCX ICOMDEX metals, ये भी हमारे इंडाइसेस है। जो हमारा मेन इंडाइसेस है वो जो है M, MCX ICOMDEX indices। अगर हमने इंडिया, अगर हमने कमोडिटीज़ की प्रोफाइल चेक करनी है कि इसने कि-, कितने रिटर्न दिए हैं, GOLD ने कितने रिटर्न दिए हैं, ठीक है, मतलब ओवरऑल कमोडिटीज़ क्या चल रही हैं, तो हम क्या करेंगे ICOMDEX के इंडाइसेस को देख लेंगे। तो हम आज जो इसके, अ, MCX ICOMDEX indices के बारे में डिटेल में बात करेंगे, और ये MCX ICOMDEX bullion and MCX ICOMDEX metals के बारे में हमारी नेक्स्ट वीडियो में हम डिटेल में चर्चा करेंगे। कंसिस्ट ऑफ 11 लिक्विड फ्यूचर, इसकी जो फॉर्मेशन हुई है 11 लिक्विड फ्यूचर्स के मिलके बनी हुई है।
टू सेक्टर इंडाइसेस, ये जो है इसके अंदर जो है टू सेक्टर इंडाइसेस है, जो हमने पहले भी देखा, BULLION इंडेक्स और बेस मेटल इंडेक्स, ये दोनों से मिलके ये हमारा ICOMDEX इंडाइसेस बना हुआ। और उसके further four single commodities, four single commodities कौन कौन सी हैं? Gold, silver, copper and crude oil. इन सभी से मिलके जो जो इंडेक्स बना हुआ है, ICOMDEX इंडेक्स बना हुआ, वो इन चार सभी से मिलके बना हुआ है। बिलियंस BULLION इंडेक्स में क्या कौन कौन से आ जाते हैं? GOLD और SILVER. और बेस मेटल में कौन कौन से आ जाते हैं हमारे? Aluminium, copper, lead, nickel, zinc. पांच जो है हमारे इस इंडेक्स के अंदर आ जाते हैं, दो इसमें, मतलब ये हमारे सात ये हो गए और सात चार ग्यारह, प्लस चार इक्वल टू ग्यारह, ये हो गए ग्यारह फ्यूचर्स जो है। इन ग्यारह फ्यूचर्स से जो मिलके बना हुआ है हमारा MCX ICOMDEX इंडाइसेस बना हुआ है। बेंचमार्क, ये ICOMDEX इंडाइसेस क्या है? एक बेंचमार्क। अगर हमने ओवरऑल COMMODITYMARKET का बिहेवियर देखना है तो हम क्या करेंगे, आई ICOMDEX इंडाइसेस को देख लेंगे। इसको एज ए हम बेंचमार्क यूज़ करते हैं। Performance of a basket of commodities, इस ये जो ICOMDEX के, के अंडर जिनसे ये बना हुआ है तो उनकी ओवरऑल परफॉर्मेंस के बारे में हमें बताता है। Reflect the actual return generate from the holding a portfolio of future. Future में जैसे gold, silver, copper, lead, nickel, ठीक है, इन सभी में पैसा लगाया हुआ है जो ICOMDEX इंडाइसेस के अंडर आते हैं। अगर ICOMDEX इंडाइसेस बता रहा है कि ये पिछले कुछ बीते दिनों में या एक महीने में दो परसेंट बढ़ा है, तो मतलब कि आपका जो पोर्टफोलियो है जो दो परसेंट ऊपर गया है। तो ये ओवरऑल रिफ्लेक्ट करता है कि आपके पोर्टफोलियो में जो आपने फ्यूचर की होल्डिंग कर रखी है उसने कितने रिटर्न दिए हैं, तो जो ये रिफ्लेक्ट करता है। नॉट एबल टू इन्वेस्ट, आप डायरेक्टली ICOMDEX इंडाइसेस में इन्वेस्ट नहीं कर सकते। जैसे हम आप NIFTY को, NIFTY को आप फ्यूचर में ट्रेड कर सकते हैं, उसका जैसे कि सेवेंटी फाइव लोट की क्वांटिटी है, आप उसको बाय और sell कर सकते हैं। बट आप इसको ICOMDEX इंडाइसेस को बाय sell नहीं कर सकते किसी भी तरीके से, ना तो आप फ्यूचर के साथ कर सकते हो, ना ही ई टी एफ के थ्रू, और ना ही ई टी सी, और ना ही किसी मतलब, म्यूचुअल फंड के थ्रू, किसी भी तरीके से आप बाय sell नहीं कर सकते। आप इसमें अपना डायरेक्टली पैसा इन्वेस्ट नहीं कर सकते। तो thank you for watching this video. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी और आपको अच्छे तरीके से समझ आई तो हमारी इस वीडियो को लाइक करें, हमारी इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारी वीडियो को शेयर करें। अगर आपकी कोई भी क्वेरीज है तो आप हमारी इस वीडियो के नीचे में कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं। धन्यवाद।